Hello everyone, welcome back to my channel. Pregnancy time में मखाने या फॉक्स नट्स क्या हम खा सकते हैं? कब से खाना शुरू कर सकते हैं? एक दिन में कितने खाने चाहिए? क्या इसको खाने से कोई नुकसान भी हो सकते हैं? इसके बारे में आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप प्रेगनेंसी टाइम में मखाने खा रहे हैं या नहीं। फ्रेंड्स, एक और चीज़, हमारा एक और चैनल है माई बेबी केयर, जिसमें हम डिलीवरी के बाद आपको अपनी केयर कैसे करनी है, बेबी की केयर कैसे करनी है, इस पर videos बनाते हैं। तो वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, तो उसे आज ही सब्सक्राइब कर लें। मखाने, जिसे हम फॉक्स नट्स भी कहते हैं, ये प्रेगनेंसी टाइम में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, इसमें काफ़ी न्यूट्रिएंट्स भी होते हैं। पर किसी भी चीज़ के फ़ायदे आपको तभी होते हैं जब आप उसको सही तरीके से खाएँ या सही टाइम पर खाएं। अगर आप उसको सही तरीके से नहीं खाते हैं तो इससे आपको नुकसान हो सकते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि प्रेगनेंसी टाइम में मखाने आपको क्यों खाने हैं, इसके क्या फ़ायदे हैं। मखाने में होता है प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम, जो कि प्रेगनेंसी टाइम में काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स हैं। सबसे पहली चीज़ इसमें है कैल्शियम और फास्फोरस, जो कि आपके और आपके होने वाले बेबी की बोन्स को, हड्डियों को मजबूत बनाता है। तो आप अपने अच्छे बोन्स के लिए और अपने होने वाले बेबी की बोन्स के लिए आपको ये मखाने ज़रूर खाने चाहिए। और अगर आपको प्रेगनेंसी टाइम में कमर दर्द की परेशानी रहती है, जॉइंट पेन रहता है, तो भी आपको मखाने ज़रूर खाने चाहिए। नेक्स्ट, आपकी हार्ट की हेल्थ के लिए भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद है, क्योंकि इसमें फैट्स और कोलेस्ट्रॉल कम होता है, तो इसीलिए भी मखाने खाना फ़ायदेमंद है। मखाने आपके डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छे हैं, क्योंकि मखाने में होता है फाइबर, तो इसीलिए भी आपको प्रेगनेंसी टाइम में मखाने खाने चाहिए और आपको इससे जो है कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज़ की परेशानी नहीं होगी। और मखाने खाने से आपका वेट जो है वो एक हेल्दी वेट गेन होगा। नेक्स्ट सवाल आता है कि क्या हम प्रेगनेंसी के शुरुआत से मखाने खा सकते हैं और एक दिन में हमें कितने खाने चाहिए? तो देखिए, आप प्रेगनेंसी की स्टार्टिंग से ही मखाने खा सकते हैं, ये बहुत फ़ायदेमंद है और ऐसा नहीं है कि स्टार्टिंग से खाने में आपको कोई परेशानी होगी, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। आप खा सकते हैं, पर हाँ, एक लिमिटेड अमाउंट में खाना है, ज़रूरत से ज़्यादा भी नहीं खाना है। आप कितना खा सकते हैं, जो छोटा बाउल होता है ना, उतना एक बाउल आप एक पूरे दिन में खा सकते हैं, यानी कि 50 से 70 ग्राम तक आप खा सकते हैं एक दिन में, इससे ज़्यादा आपको नहीं खाना चाहिए। क्योंकि फ्रेंड्स, जो मखाना होता है उसमें फाइबर भी अच्छे अमाउंट में होता है, तो अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा मखाने खाते हैं तो इससे आपको पेट में दर्द हो सकता है, आपका डाइजेशन बिगड़ सकता है। नेक्स्ट, कई बार ऐसा देखा गया है कि कुछ प्रेग्नेंट लेडीज़ जब मखाने खाती हैं तो ऐसे में उनको एलर्जी हो जाती है। मतलब पहले उनको एलर्जी नहीं थी मखाने से, पर प्रेगनेंसी टाइम में देखिए कई हार्मोनल चेंजेस हो रहे होते हैं, तो उसकी वजह से अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आप मखाने खा रहे हो और आपकी बॉडी में आपको रैशेज या एलर्जी जैसा लग रहा है, तो आपको मखाने खाने बंद कर देने चाहिए और अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट करना चाहिए। अब मैं आपको बता दूं कि आप प्रेगनेंसी टाइम में मखाने किस किस तरीके से खा सकते हैं। तो पहली चीज़ तो ये कि आप मखाने को घी में रोस्ट करके उसमें थोड़ा नमक या फिर थोड़ी काली मिर्च डालकर आप वो खा सकते हैं। एक बहुत ही अच्छा हेल्दी स्नैक होता है मखाने। इसके अलावा आप मखाने की खीर बनाकर खा सकते हैं। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं कि मखाने को ऐसे ही ड्राई रोस्ट करके उसको पाउडर बना के रख लीजिए और जब भी दूध पीते हैं तो उसमें डालकर आप अच्छे से पकाकर उसको पी सकते हैं। इसके अलावा आप अगर लड्डू बनाते हैं अपनी प्रेगनेंसी टाइम में तो उसमें भी मखाने का यूज़ कर सकते हैं, ये भी बहुत फ़ायदेमंद रहता है। तो फ्रेंड्स, ये था प्रेगनेंसी टाइम में मखाने क्यों खाने चाहिए, कैसे खाने चाहिए, कितने खाने चाहिए। तो आई होप आप भी प्रेगनेंसी टाइम में मखाने ज़रूर खा रहे होंगे और अगर अभी तक स्टार्ट नहीं किया है तो आज से ही खाना स्टार्ट कर दें। बहुत ज़्यादा भी ना खा पाए तो कम से कम आठ से दस मखाने तो डेली ज़रूर खाएं। फ्रेंड्स, आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.